हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे, खुश होंगे अपने अपने घरों में। तो दोस्तों, मानसून आ गया है और हो गया है मौसम ठंडा, तो बस दिल किया कुछ मीठा खाने का। तो बच्चों की फरमाइश थी कि halwa बनाया जाए। फरमाइश थी सूजी के हलवे की, बट हुआ क्या कि सूजी घर में नहीं थी तो मैंने बनाया ये बेसन और आटे का halwa. तो ये बेसन और आटे का halwa बहुत ही ज़्यादा अच्छा तैयार होता है। तो देखिए किस तरीके से बनता है ये। चलते हैं किचन की तरफ। इसके लिए क्या-क्या चाहिए हमें देखते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हम बनाने जा रहे हैं आज बेसन और Gehun ke Aate का halwa. तो इसके लिए मैंने जो सामान लिया है ये आप देख रहे हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, देसी खांड है, बेसन है और गेहूं का आटा है। और ये लिया मैंने देसी घी और साथ में ही ले लेते हैं ये हम इलायची। ये देखिए मैंने इलायची को थोड़ा सा मैंने क्रश कर लिया है। अब हम क्या करते हैं कि पहले कढ़ाई में ले लेते हैं देसी घी। देसी घी थोड़ा ज़्यादा लेना है। आप अगर देसी घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इसमें रिफाइंड या कोई और घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप सभी लोग अच्छे से जानते होंगे कि देसी घी की जो मिठाइयाँ होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। दोस्तों, सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है इसमें मैंने जो ये सबसे पहले डाला है इसमें बेसन। बेसन ही सबसे पहले आपको इसमें ऐड करना है, क्योंकि अगर हम सबसे पहले गेहूं का आटा भूनेंगे तो फिर बेसन कच्चा रह जाएगा, आपका अच्छे से नहीं भुन पाएगा। तो जब बेसन हमारा हाफ कुक हो जाएगा, भुनने लगेगा, तो ये खुशबू देने लग जाता है। इसके अंदर से बहुत अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू आती है। ये देखिए अब हमारा बेसन अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें क्या करते हैं, इसमें हम ऐड कर देते हैं आटा। बेसन और आटे का रेशो मैंने लिया है डबल का। मैंने दो चम्मच लिया है बेसन और चार चम्मच लिया है मैंने आटा। अब इनको हम दोनों को बहुत अच्छे से भून लेते हैं। अभी आपको लगेगा कि इसके अंदर घी कम है, बट ये काफ़ी है इतना घी, क्योंकि जैसे ये भुनेगा, अच्छे से भुनने लगेगा तो ये अपना सारा घी रिलीज़ कर देगा। देखिए ढीला होना शुरू हो गया है ना। जब ये पूरा भुन जाएगा तो ये एकदम से एकदम गीला तैरने लग जाएगा। ये देखिएगा इस तरीके से। अब ये रिलीज़ होना शुरू हो गया है इसके अंदर से घी। इसका मतलब ये भुनने लग गया और इसके अंदर कितनी बहुत ही अच्छी, आप नहीं समझ पाएंगे, जब आप बनाएंगे तब आपको पता चलेगा। तो उस टाइम आप महसूस करेंगे कि कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और अब ये भुन गया है।
जैसे ये भुन जाएगा तो हमें इसके अंदर तीन गुना पानी डालना है। जैसे कि आप, मैं सब बता रही हूँ आपको कि जैसे मैंने आधा कटोरी डाला था बेसन और एक कटोरी लिया था मैंने Gehun ke Aate, यानी कि डेढ़ कटोरी, तो इसका तीन गुना हमने डाल देना है इसके अंदर पानी। और पानी डालने के बाद में बस हमें हाथ रोकना नहीं है, जल्दी जल्दी इसको चलाना है कि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। इस कटोरी का नाप लिया था मैंने। ये देखिए पानी खुश्क होने लग गया है। अब इसमें हम डालेंगे सामान। ये इलायची पाउडर, इलायची डाल दिया मैंने क्रश करके। इलायची डालने के बाद में मैं इसमें डालूँगी ये देसी खांड। देसी खांड हेल्थ के अकॉर्डिंग देखा जाए तो चीनी से अच्छी अच्छी मानी जाती है। चीनी से ज़्यादा आपको देसी खांड का इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बाद में मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दूँगी, कुछ अभी डाल दूँगी, कुछ डाल दूँगी इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए। और इसको फिर हम खूब चलाएंगे अच्छे से। दोस्तों कुछ लोग किस तरह से बनाते हैं halwa कि बस ये पानी खुश्क हुआ, ये देखिए इस तरीके से, और बस समझते हैं halwa हो गया तैयार। बट इसके अंदर क्या है, थोड़ा सा गिलगिलापन सा रह जाता है जो कि खाने में अच्छा नहीं लगता। अब ये देखने में तो लग रहा है कि हो गया है तैयार, बट मेरे हिसाब से तैयार नहीं हुआ। मैं किस तरीके से तैयार करती हूँ इसको आप देखते रहिए एंड तक वीडियो, तब आपको पता चलेगा कि आप सच में कहेंगे हाँ ये एक्चुअल में अब हुआ है तैयार। इसकी भुनाई हमें इतनी करनी है कि जो इसका ऑयल है ये रिलीज़ होने लग जाएगा, जो इसका घी है रिलीज़ होने लग जाएगा। और halwa बनने की सबसे बड़ी पहचान होती है कि वो अपना सरफेस छोड़ने लग जाता है। ये देखिए किस तरीके से ये सरफेस छोड़ रहा है। इसके बाद भी मैं इसको अभी एक मिनट तक और भूनूंगी और भूनते भूनते इसके कलर में भी चेंज आ जाएगा। आप चाहे वीडियो बैक करके देखना कि जब मैंने आपको बताया था तब में और अब में कलर में कितना अंतर है, और टेस्ट में तो अंतर खैर बहुत आने ही वाला है इसमें, क्योंकि मैं इस तरह का halwa बनाती रहती हूँ, मुझे पता है कि टेस्ट का बहुत अंतर पड़ता है इसे। तो लीजिए ये भी तैयार है खाने के लिए। और ये देखिए कितनी अच्छी देखने में भी लग रहा है, बस मुंह में पानी आ गया, बहुत ही अच्छा halwa बनके तैयार हुआ है ये। और प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आप प्लीज़ इस बार एक बार इस तरह से ट्राई करना। तो अब हम कर लेते हैं इसको सर्व हलवे को।
तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको मेरी वीडियो एक बार कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना तो आपको बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि उसी से आपको मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिलने वाली है। तो बाय फ्रेंड्स।